Hi guys, my name is Chandra Shekhar Barola और मेरा नंबर है 9899123008। और हम पढ़ रहे थे IS audit process. और उसमें हमने पिछले सेशंस में उसके बारे में काफ़ी कुछ पढ़ लिया था। और हमने ये जाना था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ऑडिट या IS audit जिसे हम कहते हैं, उसमें बेसिकली हम कंट्रोल्स चेक करते हैं। अगर एग्जामिनेशन में आए कि बेसिकली प्रिडोमिनेंट प्राइमरी पर्पज़ क्या होता है, कंट्रोल्स चेक करना, कंप्लायंस टेस्टिंग करना। असल में क्या, आइडियल कंडीशंस में अगर एक IT system है उसमें कंट्रोल टेस्ट ही करना पड़ेगा, आइडियल कंडीशंस नहीं होती हैं, इसलिए सब्सटैंटिव टेस्टिंग भी करनी पड़ती है। आइडियल कंडीशन में केवल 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 कंट्रोल्स टेस्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर एक कंप्यूटर है या कोई एक पर्टिकुलर सिस्टम है, कल की डेट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई सब पर समझ लो, और आप एक सिस्टम है बना रहे हो, एक सिस्टम अपने आप में कंप्लीट हो गया और वो सिस्टम काम कर रहा है, तो उसमें एक बार आपने कंट्रोल्स लगा दिए वो हमेशा के लिए काम करता रहेगा, उसको मेंटेनेंस की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर एक आइडियल कंडीशंस में। लेकिन आइडियल कंडीशंस होती नहीं है। तो क्या है कि कंट्रोल्स टेस्ट करने के बाद आपको सब्सटैंटिव टेस्टिंग भी करनी पड़ती है। और दूसरी बात यह है कि जो ऑडिटर ऑडिट कर रहा है वो भी आइडियल नहीं होता, उसके स्किल कॉम्पिटेंस भी उतने ज़्यादा तगड़े नहीं होते हैं, उसमें भी कमियां होती हैं, उसमें भी नॉलेज की कमी होती है। तो वो अपने आप को एश्योर करता है, एक रीजनेबल एश्योरेंस देता है पहले, और फिर वो तभी दूसरे को रीजनेबल एश्योरेंस दे पाएगा। तो वो जो ये जो पर्टिकुलर प्रोसेस है उसमें वो कंट्रोल टेस्टिंग भी करता है और सब्सटैंटिव टेस्टिंग भी करता है। लेकिन आइडियल कंडीशंस में एक बात ध्यान रख लीजिए, इंफॉर्मेशन IS audit क्या करता है, कंट्रोल्स की टेस्टिंग करता है। किसके कंट्रोल्स की टेस्टिंग? इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंफ्रास्ट्रक्चर के। यानी कि डेटा एक किंग है, डेटा एक एसेट हो गया, डेटा की वजह से IS audit आया, डेटा सॉफ्टवेयर में रखा जाता है, सॉफ्टवेयर उसे प्रोसेस करता है, सॉफ्टवेयर को हार्डवेयर में रखा जाता है, हार्डवेयर को कंप्यूटिंग फैसिलिटी में रखा जाता है। तो IS audit का बेसिक पर्पस, मेन पर्पस जो है वो आपका कंट्रोल्स चेक करना, बेसिक आइडियल कंडीशंस में। आइडियल कंडीशंस नहीं होती हैं, तो इसलिए फिर हम क्या कहते हैं, हम जब ऑडिट स्ट्रेटेजी डिटरमाइन करते हैं, ऑडिट प्लानिंग करते हैं, ऑडिट प्रोसीजर्स अप्लाई करते हैं, तो फिर वहाँ पर दूसरी चीज़ की बात आ जाती है और यहीं पर कन्फ्यूजन पैदा होता है कि आइडियल कंडीशंस नहीं होंगी। जब हम आगे बढ़ेंगे तो जो रियलिस्टिक कंडीशंस को ले आएंगे तो फिर कई बार कंफ्यूजन होगा कि यार ये ऐसा क्यों हो रहा है। वो तो बोलते हैं कंट्रोल टेस्टिंग होती है, लेकिन बाद में वो कहते हैं कि सब्सटैंटिव प्रोसीजर्स भी लगाओ, सब्सटैंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर्स भी लगाओ। वो इसलिए होते हैं क्योंकि प्रैक्टिकल कंडीशंस में आइडियल कंडीशंस नहीं होती हैं। आप भी एश्योरेंस देते हो, रीजनेबल एश्योरेंस देते हो, फुल एश्योरेंस नहीं देते हो। तो बेसिकली ऑडिट में क्या करते हो आप, ओपिनियन देते हो। ओपिनियन देने के इससे पहले क्या होता है, आप एविडेंस कलेक्ट करते हो। यहाँ पर भी एविडेंस कलेक्ट करोगे, या एविडेंस कैसा होगा, जनरली लॉजिकल एविडेंस होना चाहिए। लेकिन चूंकि मिक्स इन्वायरमेंट है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं है, ये 100% ऑटोमेशन नहीं आया है, तो यहाँ पर लॉजिकल और फिजिकल एविडेंस हो जाएगा। तो टेक्स्ट बुक डेफिनेशन अगर एक IS audit की होगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टाइम पर, तो उस टाइम पर तो ये होगी कि केवल लॉजिकल कंट्रोल्स चेक करना है, क्योंकि चारों तरफ जो कंट्रोल्स लगे हैं वो लॉजिकल कंट्रोल्स लगे होंगे।
लेकिन चूंकि मिक्स इन्वायरमेंट है, अभी ये IT evolve कर रहा है, तो यहाँ पर हम कहेंगे एविडेंस लिया जाएगा। एविडेंस क्या होगा, एविडेंस किसके लिए लिया जाएगा कि सबसे पहले इंफॉर्मेशन एसेट सेफगार्ड कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है एसेट्स को। एसेट्स दो टाइप के होते हैं, IT assets और non IT assets. IT assets IT he safeguard कर सकता है। अगर आप अपनी कंपनी में एक सॉफ्टवेयर लगा दो और तो वो पता कर सकता है, कुछ समय बाद ऑटोमेटिकली वो इन्वेंट्री क्रिएट कर देगा। वो कहेगा इतने ये सॉफ्टवेयर है इस कंपनी में, ये हार्डवेयर है, तो आपको उसकी इन्वेंट्री पता चल जाएगी और फिर उसे कंट्रोल कर सकते हो, आप रेगुलरली उसे कंट्रोल कर सकते हो। नॉन IT assets में कि आप एक एसेट रजिस्टर बना दो और उसमें सारी चीज़ें एंटर हो रही हैं और पर्टिकुलर लोगों को कंट्रोल दे दो उसका, और फिर पीरियोडिकली उसको चेक करवाते रहो। तो इस तरीके से इंफॉर्मेशन सिस्टम एसेट्स को सेफगार्ड करने में हेल्प कर सकता है। तो IT का पर्सपेक्टिव क्या है? IT का पर्सपेक्टिव सबसे पहला क्या है कि एसेट्स की सेफगार्डिंग करना। कैसे करना? इंफॉर्मेशन सिस्टम एसेट्स को सेफगार्ड करेगा। दूसरा, डेटा इंटेग्रिटी मेंटेन करना। डेटा सबसे इंपॉर्टेंट है, data is the king. Data की वजह से सारी चीज़ें हो रही है और डेटा ही आगे बढ़ता जाएगा और वो वैल्यूएबल एसेट होता जाएगा। जैसे जैसे ऑटोमेशन बढ़ेगा वैसे वैसे डेटा बढ़ता जाएगा। तो डेटा की इंटेग्रिटी मेंटेन करना बहुत जरूरी है और इंटेग्रिटी मेंटेन करने के लिए कॉन्फिडेंशियलिटी भी मेंटेन करनी पड़ती है। डेटा कोई अनऑथराइज चेंज ना करे, और इंटेग्रिटी रहेगी तो फिर हम अवेलेबिलिटी दे पाएंगे। तो Information system audit का मेन एम क्या है? क्या एविडेंस कलेक्ट करना। एविडेंस किस लिए, एविडेंस क्या डिटरमाइन करेगा? सबसे पहला है कि एसेट्स को सेफगार्ड कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं हम, इंफॉर्मेशन सिस्टम एसेट्स को सेफगार्ड कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, डेटा इंटेग्रिटी मेंटेन कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। और दूसरी बात, IS पूरा का पूरा सिस्टम हमने किया है, किस लिए किया है? ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को पाने के लिए, ऑब्जेक्टिव्स को पाने के लिए, एफिशिएंट बनाने के लिए, इफेक्टिव बनाने के लिए। ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स को पाने के लिए हमने ये इंफॉर्मेशन सिस्टम लगाया है। तो क्या ये वो उसको कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से, बेटर तरीके से पाने में हेल्प कर रहा है कि नहीं कर रहा है? जो तो कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से पाने में हेल्प कर रहा है तो फिर इसका मतलब सही है। तो इसी चीज़ को हम ऑडिट करेंगे IS audit में। अब IS audit में देख लेते हैं कि IS audit, text book IS audit देख लेते हैं। देखो कई तरीके का ऑडिट है, जैसे फाइनेंशियल ऑडिट है। फाइनेंशियल ऑडिट का प्राइमरी पर्पस क्या है कि आप स्टैंडर्ड अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस देखते हैं, वो फॉलो की जा रही है कि नहीं जा रही है, और बैलेंस शीट में फिगर वगैरह जो भी है फिगर्स हैं सही है कि नहीं है, सही है, मटेरियल मिसस्टेटमेंट तो नहीं है। IS audit का प्राइमरी पर्पस उल्टा होता है। प्राइमरी पर्पस ये है उसका, प्राइमरी फाइनेंशियल ऑडिट का तो प्राइमरी पर्पस फिगर्स हो गया, सही फिगर्स आ रहे हैं, और फिर वो कहेगा कि फिगर सही आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, और सेकेंडरी पर्पस ये होगा कि ये फिगर्स लाने वाला सिस्टम सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इसके इंटरनल कंट्रोल्स हैं कि नहीं है, वो सेकेंडरी पर्पस होगा। यानी प्राइमरी पर्पस उसने कंप्लीट कर लिया तो ये समझ लो 80% ऑडिट उसने कंप्लीट कर लिया। सेकेंडरी पर्पस उसका दूसरे होंगे, वो देखेगा सिस्टम सही तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वो 20% और उससे भी कम परसेंट होगा। IS audit का जो मेन पर्पस होगा वो ये देखेगा कि प्राइमरी जो पर्पस होगा वो ये सिस्टम एफिशिएंटली काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, सिक्योरिटी प्रोटोकॉल सही तरीके से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी और अवेलेबिलिटी मेंटेन की जा रही कि नहीं जा रही है।
कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी, अवेलेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। IS audit जहाँ पर है वहाँ पर डेटा है, और डेटा जहाँ पर है कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटेग्रिटी, अवेलेबिलिटी वहाँ पर है। तो कहने का मतलब ये है कि जो प्राइमरी पर्पस एग्जामिनेशन में भी आ सकता है कि प्राइमरी पर्पस जो है IS audit का क्या प्राइमरी पर्पस है, इंटरनल ऑडिट का क्या प्राइमरी पर्पस है, इन्वायरमेंट ऑडिट का क्या प्राइमरी पर्पस है, फाइनेंशियल ऑडिट का क्या प्राइमरी पर्पस है, क्वालिटी ऑडिट का क्या प्राइमरी पर्पस है, या फिर आपका ऑपरेशनल ऑडिट का क्या प्राइमरी पर्पस है। प्राइमरी पर्पस आपको मीट आउट करना है, क्योंकि हर कोई जानता है, आपको स्पेशलिस्ट के रूप में आप बढ़ गए हो। पहले क्या होता था कि ऑडिटर जो होता था वो सारी चीज़ें कर लेता था। नॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ज़्यादा चीज़ें होती नहीं थी। इंटरनल ऑडिटर और आपका स्टैट्यूटरी ऑडिटर होता था। इंटरनल ऑडिटर बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन में नहीं होता था। बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है तो इंटरनल ऑडिटर होता था। लेकिन धीरे धीरे data as an asset create होता गया और उसने वॉल्यूम्स क्रिएट कर दिए। तो इंटरनल ऑडिटर की ज़रूरत पड़ गई, स्टैट्यूटरी ऑडिटर की अलग ज़रूरत पड़ी, IT auditor की ज़रूरत पड़ी, और इस तरीके से ये स्प्लिट आउट होता चला गया। अब ये फिर जाके मर्ज करेगा ठीक उसी तरीके से जैसे फॉर एग्जांपल डॉक्टर है। पहले क्या होता था, एक ही डॉक्टर होता था या एक गांव में एक नॉलेजेबल आदमी होता था जिसे एक पर्टिकुलर नॉलेज होती थी। और फिर क्या होता था कि नॉलेज बढ़ने लगी तो लाइब्रेरी क्रिएट हो गई, हर जगह स्पेशलिस्ट क्रिएट हो गए। उस कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हर लाइब्रेरी में जाना पड़ता था, अलग अलग टाइप की लाइब्रेरी होती थी। फिर तो इतनी स्पेशलाइजेशन होगी दुनिया भर में लाइब्रेरी, कंट्री के अंदर स्पेशलाइज्ड लाइब्रेरी हो गई। फिर क्या हुआ, गूगल आया, उसने सब चीज़ को एक जगह पर लाकर रख दिया। मैं एक इंटरनेट में एक मजाक पढ़ रहा था, गुरु गूगल दोनों खड़े काके लागू पाए पाँव करके था। तो गूगल जो था उसने क्या किया, उसने सिंपल सी चीज़ की, उसने आपकी इंफॉर्मेशन अवेलेबल करा दी, टिप्स में अवेलेबल करा दी। आज वो इंफॉर्मेशन एक अफ्रीका के मसई ट्राइब को उतनी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है जितनी बिल क्लिंटन को अपनी प्रेसिडेंसी के टाइम पर अवेलेबल नहीं थी। ईजी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, डेमोक्रेटाइजेशन कर दिया उसने इंफॉर्मेशन का। तो पहले क्या है, इंफॉर्मेशन लेने के लिए गुरु होता था, गांव में एक गुरु होता था और उसको हम प्रणाम किया करते थे। लेकिन या अब फिर क्या हुआ, लाइब्रेरीज होने लगी। गुरु एक आदमी एक लिमिट से ज़्यादा नॉलेज नहीं ले सकता, नॉलेज एक्सप्लोड होने लगी, लाइब्रेरीज होने लगी। फिर क्या आ गया, गूगल आ गया। आज की डेट में कोई लाइब्रेरी में जाओगे बहुत मेहनत लगेगी, उतनी इन्फॉर्मेशन मिल ही नहीं पाएंगी आपको। गूगल में मैसिव इन्फॉर्मेशन मिलती जाएगी। तो यही चीज़ ऑडिट का भी हो रहा है। पहले क्या होता था, एक आधी ऑडिटर हुआ करते थे, अब ऑडिट स्पेशलाइजेशन हो रहा है और धीरे धीरे क्या होगा, ऑडिटर के पास टूल्स बढ़ते चले जाएंगे और फिर हम एक सिंगल ऑडिट की तरफ चले जाएंगे। जब हम अपनी किताब को पढ़ेंगे तो हमें कन्फ्यूजन होगा कि ये क्यों इतना स्पेशलाइजेशन होगा। कई बार डेफिनेशन मैच कर रही होंगी सारी की, इंटरनल ऑडिटर या पर्टिकुलरली इंटरनल ऑडिटर क्या करता है, इंटरनल ऑडिटर दो तीन काम करता है। लाला जी की दुकान है, इंटरनल ऑडिटर दो तीन चीज़ देखेगा। वो देखेगा कि प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव मीट आउट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यानी प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
यहाँ पर भी वो ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव, IT audit वही देखता है, IT के थ्रू ऑब्जेक्टिव मीट आउट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। लेकिन जब आप ऑडिट करोगे तो IT और नॉन IT component भी आ जाएगा, क्योंकि जब आप एज एन ऑडिटर जाओगे तो आप ये नहीं कह सकते मैं एक ही नज़र से देखूंगा, आपको सारी चीज़ें देखकर उसको देखनी पड़ेगी। तो जब आप स्ट्रेटेजी, ऑडिट की स्ट्रेटेजी बनाओगे तो फिर सारी चीज़ें आनी स्टार्ट होंगी। आप कहोगे जी ये तो स्ट्रेटेजी में नहीं आनी चाहिए, लेकिन ऑडिट स्ट्रेटेजी बनाओगे तो सारी चीज़ आ रही हैं। तो इस समय हम केवल डेफिनेशन पढ़ रहे हैं, हम ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कहाँ कहाँ अलग अलग एरिया है। बाद में जब हम ऑर्गेनाइजेशन में जाएंगे तो कई चीज़ें मर्ज हो जाएंगी, मतलब आगे पढ़ेंगे ऑडिट स्ट्रेटेजी वगैरह के बारे में पढ़ेंगे तो काफ़ी चीज़ें मर्ज हो जाएंगी। तो आप बेसिकली क्या है, जो आपका IS audit है, IS audit confidentiality, integrity और अवेलेबिलिटी चेक करेगा। और IS audit जो है रिस्क ऑडिट होता है, अधिकतर रिस्क ऑडिट, सारे ऑडिट रिस्क ऑडिट होते हैं और एश्योरेंस देते हैं अगेंस्ट रिस्क। लेकिन IS audit को देखा जाए तो मैसिव रिस्क, क्योंकि जो डेटा एसेट है वो सही चल रहा है, सही चल रहा है, लेकिन वॉल्यूमनस है, एक जगह पर अचानक डेटा के साथ कुछ प्रॉब्लम हो गई तो मालूम पड़ा पूरा डेटा गायब हो गया। और अगर कोई मैनुअल कंपनी में मैनुअल लोग काम कर रहे हैं तो आदमी अगर कोई गलती हो रही है तो वो कुछ समय बाद ठीक करेगा, ऑटोमेटिकली करेक्ट करेगा। लेकिन कंप्यूटर के साथ एक प्रॉब्लम है, IT के साथ एक प्रॉब्लम है, अगर आपने गलत लॉजिक डाल दिया तो सारे डेटा गलत प्रोसेस कर रहे होंगे, पूरा डेटा ही गलत प्रोसेस होता चले जाएगा। तो कंट्रोल चेक करना वहाँ पर बहुत जरूरी है, वहाँ पर रिस्क बहुत बढ़ जाता है। इसलिए वहाँ कई कंडीशंस में रिस्क जीरो होता है या फिर रिस्क ही रिस्क होता है। तो उस रिस्क को मिटिगेट करने के लिए आपको कंट्रोल्स लगाने पड़ेंगे। तो बेसिकली IS audit क्या करेगा, रिस्क में ज़्यादा फोकस करेगा, IS asset के रिस्क में। किसके रिस्क में? ऑब्वियसली IS audit कर रहे हैं तो IS asset के रिस्क में, कि वो IS audit कौन है, IS asset कौन है, जो प्रीमियर IS asset है, डेटा है। डेटा की वजह से सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, बाकी सारी चीज़ भी हो जाती है, लेकिन प्रीमियर IS audit data है। डेटा को वो देखेगा इसमें कितना रिस्क है और फिर वो मिटिगेशंस लगाएगा, कंट्रोल्स लगाएगा, मिटिगेट करने की कोशिश करेगा। तो IS audit क्या है कि आप एविडेंस को कलेक्ट कर रहे हो और कंप्यूटर सिस्टम को डिज़ाइन कर रहे हो ताकि डेटा इंटेग्रिटी मेंटेन की जा सके, एसेट्स को सेफगार्ड करने की कोशिश कर रहे हो, ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को मीट आउट करने की कोशिश कर रहे हो। इंटरनल कंट्रोल में क्या करते हो? इंटरनल कंट्रोल में तकरीबन यही सारी चीज़ें करते हो, लेकिन यहाँ लॉजिकल होता है। वहाँ पर क्या है, आपका मैनुअल ज़्यादा होता है। लेकिन जब आप IS audit करना स्टार्ट करोगे तो आप क्या करोगे, जो आपका प्राइमरी पर्पस है उसको करने की कोशिश करोगे, लेकिन बहुत सी चीज़ें ओवरलैप कर जाएंगी।
तो बेसिकली एक IS audit है और एक है इंटरनल कंट्रोल, एक है फाइनेंशियल ऑडिट, एक है इन्वायरमेंट ऑडिट। इन्वायरमेंट ऑडिट क्यों आया? इन्वायरमेंट ऑडिट सिंपली इसलिए आया क्योंकि IS audit ने एक इन्वायरमेंट क्रिएट कर दिया जहां पर डेटा रखा जाएगा, वो इन्वायरमेंट बहुत महत्वपूर्ण हो गया। सपोज एक बैंक है, उसका एक सेंट्रलाइज डेटाबेस है। अब उसका जो सेंट्रलाइज डेटाबेस है उसको सुरक्षित रखना बहुत ज़रूरी है, वहाँ पर सर्वर को ठंडा रखना बहुत ज़रूरी है, वहाँ पर लॉजिकल फिजिकल कंट्रोल्स लगाना बहुत ज़रूरी है, वहाँ कहीं आग ना लग जाए इसका ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए एक इन्वायरमेंट ऑडिट भी आ गया, तो स्पेशलाइजेशन हो गया। लेकिन ये स्पेशलाइजेशन धीरे धीरे फिर जैसे हम और मेजर ऑटोमेशन में बढ़ते चले जाएंगे, स्पेशलाइजेशन जो है एक जगह पर होता जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल आज की डेट में ऑडिटर IT audit करने जाएगा, आइडियल कंडीशन में केवल कंट्रोल चेक करेगा, लेकिन कई जगह पर वो सब्सटेंटिव टेस्टिंग भी करेगा और उसकी कैपेबिलिटी आज की डेट में इतनी बढ़ गई है कि पूरी की पूरी डेटा को वो चेक कर सकता है। कई बार उसने कहा जैसे परमानेंट अकाउंट नंबर चेक कर रहे हैं, उसने सारे परमानेंट अकाउंट नंबर नहीं लगाए, एक फार्मूला लगाया, फार्मूला लगा के उसने देखा पहले 5 डिजिट अल्फ़ाबेट होने चाहिए, फिर ये होने चाहिए, जो एक कंपनी के एम्प्लॉई हैं तो वो सारे इंडिविजुअल्स होने चाहिए, यानी तीसरा चौथा डिजिट आई होना चाहिए। जहाँ पर नहीं है तो उसे मोटे तौर पर पता चल गया ये गलत है, ये सही है। तो कहने का मतलब ये है कि सब्सटैंटिव प्रोसीजर्स करने की पावर भी हमें बढ़ गई, मैसिवली बढ़ गई। हमें IT audit का टेक्स्ट बुक मीनिंग तो है कंट्रोल चेक करो, आइडियल कंडीशन में केवल कंट्रोल चेक करना है। अगर आपने एक बार एल्गोरिथम लगा दिया तो कंप्यूटर काम करता रहेगा, वैसे के वैसे काम करता रहेगा। लेकिन क्योंकि हमें ऑडिटर की स्किल्स और कंप्यूटेंस पर उतना भरोसा नहीं होगा, हमें अपने ऊपर उतना भरोसा नहीं होगा, और तो हम क्या करेंगे, चीज़ों को चेंज करना स्टार्ट कर देंगे। हम फिर सब्सटैंटिव ऑडिट भी करेंगे, मतलब हम ये देखेंगे, पूरा ज़्यादा चीज़ों को देखेंगे। जब हम ऑडिट करेंगे तो उस टाइम पर प्रैक्टिकल कंडीशंस ऐसी होंगी कि IT environment में जाएंगे तो IT department में मैनुअल आदमी भी काम कर रहा होगा, आदमी भी बहुत सारा काम मैनुअली हो रहा होगा। तो हम दोनों चीज़ों को चेक करने की कोशिश करेंगे। तो एक चीज़ और ध्यान देने की बात है, IT audit को कई तरीके से बोला जाता है, EDP audit बोला जाता है, ऑटोमेटिक डेटा प्रोसेसिंग ऑडिट बोलता है, कंप्यूटर ऑडिट बोला जाता है, बहुत तरीके से बोला जाता है। असल में ये इवॉल्व हो रहा है। पहले EDP audit था, इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग का ऑडिट था, लेकिन अब क्या हुआ, आपका ERP आ गया, ERP पूरी कंपनी वाइड हो गया। तो EDP audit नहीं कह सकते थे क्योंकि हर जगह वो टच करने लगा, हर चीज़ों को टच करने लगा। अब जैसे फॉर एग्जांपल आप ऑडिट करने जा रहे हो, एक बड़ी कंपनी को ऑडिट करने जा रहे हो आप, व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप जो है 19 बिलियन डॉलर में बिकी, 19 बिलियन डॉलर की कंपनी है। हिंदुस्तान की इकोनॉमी 1900 बिलियन डॉलर है। हिंदुस्तान की इकोनॉमी में 125 करोड़ लोग काम करते हैं एक साल में। जो हिंदुस्तान की जीडीपी है वो 1900 बिलियन डॉलर की है, यानी 1900 बिलियन डॉलर पैदा करने के लिए हिंदुस्तान के 125 करोड़ लगते हैं, जबकि व्हाट्सएप बिका 19 बिलियन डॉलर में और 50 लोग काम करते थे। तो यानी एज एन ऑडिटर जब आप उस कंपनी में जाओगे, हाईली ऑटोमेटेड कंपनी है, तो आप वहाँ पर अगर उसका ऑडिट कर रहे होगे तो आप इंटरनल ऑडिट होगे तो IT audit भी आप कर लोगे, क्योंकि IT और इंटरनल ऑडिट एक तरह से मर्ज हो जाएगा वहाँ पर। वहाँ पर मैनुअल इंटरवेंशन है ही नहीं, वहाँ पर सारे कंट्रोल्स लॉजिकल कंट्रोल्स हैं। 50 आदमी बैठे हुए हैं केवल, वो भी हाई स्ट्रेटेजिक उसमें बैठे हुए हैं, बाकी सारी चीज़ सिस्टम में हो रही है। तो बेसिकली वहाँ पर क्या है, सारे के सारे वर्चुअली कंट्रोल्स लॉजिकल कंट्रोल्स हैं, तो IT audit का ही काम हो जाएगा, इंटरनल ऑडिटर और IT auditor मर्ज हो जाएगा वहाँ पर। और हो सकता है फाइनेंशियल ऑडिटर भी मर्ज हो जाए। आप एक आदमी को ऑडिट दो और बोलो ये तीनों कर, और इवन इन्वायरमेंट ऑडिट भी मर्ज हो जाए, सारी चीज़ें ऑटोमेटेड हों। आप कई बार क्या है, बड़ी बड़ी कंपनी है, वो क्या है कि उनके बड़े बड़े सर्वर फार्म्स हो गए हैं नो डाउट। कल की डेट में क्या है कि ये माना जा रहा है कि जितना डेटा आज की डेट में गूगल के एक सर्वर फार्म में रखा है, कल की डेट में वो मालूम पड़ा एक पेन ड्राइव के एरिया में आ जाएगा। अभी बहुत टाइम है, 20 साल 25 साल वो आ जाएगा। लेकिन ये सोचिए वो अगर एक पेन ड्राइव या इस जगह पर वो डेटा आ जाएगा कल की डेट में, और सर्वर फार्म की ज़रूरत नहीं होगी, तो वो कंपनी जो है, उस गूगल जैसी कंपनी उस कैपेसिटी में एक बिल्डिंग में काम कर सकेगी, और उसमें मालूम पड़ा उस बिल्डिंग में 100 आदमी हो, तो आप उस कंपनी में जब ऑडिट करने जाओगे, 100 आदमी नहीं, अगर थोड़ी देर के लिए विजुलाइज करो और कम आदमी है, मालूम पड़ा 10 आदमी है या 5 आदमी काम कर रहे हैं उस कंपनी में। आप फाइनेंशियल ऑडिट करने जा रहे हो, तो आप फाइनेंशियल ऑडिट क्या करोगे, सिस्टम से ही फाइनेंस डेटा उठाओगे, और एक बड़ी मुश्किल से अकाउंटेंट बैठा होगा, 2 अकाउंटेंट बैठे होंगे वहाँ पर। आप डेटा उठाओगे, उसको ऑडिट करोगे, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी, लॉस, एक्सपेंसेस, सारी चीज़ें देखोगे। उसके बाद क्या है कि आप उसके कंट्रोल्स चेक करोगे तो सारे कंट्रोल्स ऑटोमेटेड हैं। तो वहाँ पर सारे, अभी हुआ नहीं है वैसा, तो वहाँ पर क्या है सारे ऑडिट भी मर्ज कर जाएंगे धीरे धीरे। तो ऐसी सिचुएशन आने में बहुत अभी काफ़ी टाइम है, लेकिन विजुलाइज करना पड़ेगा। विजुलाइज इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि कई बार आप इन चीज़ों को पढ़ोगे तो आपको कन्फ्यूजन होगा, आप कहोगे यार ये क्या हो रहा है, यहाँ पर ये अलग अलग स्प्लिट आउट की बात कर रहे हैं, और लेकिन स्प्लिट आउट की बात कर रहे हैं। बेसिकली ऑडिट क्या है, एश्योरेंस देना। बिग फोर्स या बड़ी बड़ी कंपनी में assurance, risk and assurance department होता है। रिस्क से एश्योर करना आपको, ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी रिस्क हैं, बिजनेस कंटिन्यूटी प्लानिंग क्यों बनाते हो, रिस्क की वजह से बनाते हो। आगे हम पढ़ेंगे रिस्क के बारे में, चैप्टर है वो, उसके बारे में पढ़ेंगे। रिस्क है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसस्टेटमेंट ना हो, उसके रिस्क को आप दिख करते हुए। एक बिग फोर्स आती हैं, बिग फोर्स आकर जब बैलेंस शीट वगैरह बनाती हैं, स्टैट्यूटरी ऑडिटर करती हैं, तो वो क्या देखती हैं, वो इस रिस्क को जीरो करती हैं कि कोई लॉ कोई लॉ जो है हम उसको लॉ को वायलेट तो नहीं कर रहे हैं, कोई फ्रॉड तो नहीं हो रहा है, कोई फाइनेंशियल मिसस्टेटमेंट तो नहीं हो रहा है। इस रिस्क को जीरो करने की कोशिश करती हैं, यानी एश्योरेंस देती है। सारा ऑडिट बेसिकली एश्योरेंस है। लेकिन क्या है कि ऑडिट अब वॉल्यूमिनस हो गया, वहाँ पर इतना ज़्यादा हो गया कि आदमी को उतनी स्पेशलाइजेशन नहीं होगी, अलग अलग एरियाज खड़े हो गए, तो उन्होंने उसे बांट दिया, स्पेशलिस्ट क्रिएट कर दिए। जैसे Information System Audit अब आया, अब इंस्टीट्यूट ऑफ Chartered Accountant ने एक नया कोर्स पैदा किया ISA, और इसीलिए पैदा किया ताकि ये Information System Audit ऑडिटर पैदा हो, एक स्पेशलाइजेशन, एक एरिया बने। और कल की डेट में क्या होगा, धीरे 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 क्या होगा, ऑटोमेशन बढ़ता चले जाएगा और एक ही ऑडिटर होगा। तो इसको फिर से एक बार देख लेते हैं। फंडामेंटल प्रिंसिपल्स जो होते हैं वो चेंज नहीं होते हैं, लेकिन ऐसा है कि मेथड्स, टूल, टेक्निक चेंज हो जाएंगी। डिपेंड करता है ऑर्गेनाइजेशन कितना ऑटोमेटेड है, ऑर्गेनाइजेशन कितना नॉन ऑटोमेटेड है, मैनुअल है। ऑडिट का फोकस हमेशा रिस्क में होगा। IT controls आ जाएंगे तो रिस्क बढ़ जाएगा। तो वो ये है कि रिस्क को हटाने के लिए IT की चीज़ें आ जाएंगी तो रिस्क बढ़ जाएगा। रिस्क को हटाने के लिए आपको कंट्रोल्स लगाने पड़ेंगे, कंट्रोल्स को चेक करना पड़ेगा ये एडुकेट इनएफिशिएंट तो नहीं है, और वो लॉजिकल कंट्रोल्स बन जाएंगे, यानी सिस्टम को के अंदर घुसकर आपको देखना पड़ेगा और फिर देखना पड़ेगा इससे इन कंट्रोल से कहीं मटेरियल मिसस्टेटमेंट तो नहीं होगा। फाइनेंशियल ऑडिटर सबसे पहले ये देखेगा ये फिगर सही है कि नहीं है, और ये सिस्टम पहले फिगर सही है तो फिर वो सोचेगा कि सिस्टम ऐसा है कि नहीं है, सिस्टम में कंट्रोल्स हैं कि नहीं, कि फिगर सही आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। पहले वो फिगर्स की तरफ, फिगर्स को अटैक करेगा, वो स्टैच्यूट सारे चीज़ें मैच हो रही हैं कि नहीं हो रही उसको अटैक करेगा। कंपनीज एक्ट, बोनस एक्ट, फलां एक्ट, ये एक्ट, PF act, ये सारे के सारे मैच कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं वो देखेगा। जबकि दूसरी तरफ क्या होता है कि जब हम IT audit जा रहे हैं तो आप देखो कि सिस्टम में IT process strong है कि नहीं है, जैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही तरीके से आ जाएं। कई बार के केसेस में क्या होगा कि आप ऑडिट करने गए और आपने कंट्रोल्स देखे, कंट्रोल्स बहुत स्ट्रांग है, लेकिन एक हैकर की टीम लगी हुई है, उसने कहा हैक कर देते हैं। वहाँ पर कोई एक प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर बना, उन्होंने कहा हैक कर देते हैं, टीम ने हैक कर दिया, हैक करने के बाद कुछ वायरस वगैरह डाल के वो बाहर चले गए। अब क्या है, फाइनेंशियल आपने एक ऑडिट रिपोर्ट दे दी, आपने कहा जी बिल्कुल स्ट्रॉन्ग कंट्रोल्स हैं, और कंट्रोल स्ट्रॉन्ग भी थे, एक रीजनेबल लेवल एश्योरेंस दे सकते हैं, लेकिन उसके बाद हैकर ने हैक कर दिया। आप गए, हैकर ने हैक कर दिया, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनने के में कुछ मटेरियल मिसस्टेटमेंट आ गया। ऑडिटर ने देखा कि यार ये तो कुछ प्रॉब्लम है, ऐसा तो हो नहीं सकता। उसने एनालिटिकल प्रोसीजर्स लगाए, उसने कहा यहाँ पर तो एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं, एक्सपेंसेस इतने हो ही नहीं सकते, कैसे हो गए ये एक्सपेंसेस। उसने चेक किया तो एक्सपेंसेस उतने नहीं थे, या जो कुछ भी हुआ कुछ मटेरियल मिसस्टेटमेंट आ गया, जिस वजह से उसने इंटरनल ऑडिटर से बोला कि यार तुमने तो, IT auditor से बोला तुमने तो सही तरीके से IT audit नहीं किया।
लेकिन उसने IT audit सही तरीके से किया, उसने IT का एरिया वो दिखाएगा कि ये मेरा एविडेंस है, ये मेरा डॉक्यूमेंटेशन है, मैंने इस इस लेवल पर देखा, ये अब नॉर्मल कंडीशन हो गई, तो दूसरे स्पेशलिस्ट ने उसे पकड़ लिया। तो आज की डेट में एक बहुत बड़े ऑर्गेनाइजेशन को कई कई तरीके के लोग की ज़रूरत पड़ती है, कई कई तरीके के ऑडिटर की ज़रूरत पड़ी, ऑडिटर स्पेशलाइजेशन हो रहा है। इवन क्या है, क्वालिटी ऑडिट के लिए लोग सेस 70 या ISO 27001 का सर्टिफिकेशन दिलाने के लिए ऑडिटर हैं। वो ऑर्गेनाइजेशन में जाते हैं और देखते हैं कि सही तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में सारी चीज़ें काम कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं, क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के अनुसार काम कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं, इनको क्या ISO के सर्टिफिकेशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। और अगर नहीं मिलेगा तो फिर वो कोशिश करता है, फिर वो ऑर्गेनाइजेशन के प्रोसीजर्स पर अपनी ओपिनियन देता है। दूसरा, आउटसोर्सिंग स्टार्ट हो गई। आउटसोर्सिंग क्या है, जैसे मैं एक कंपनी हूँ, जैसे IBM या बढ़िया कंपनी, मल्टीनेशनल कंपनीज होती हैं, तो वो क्या करती हैं, अपने वहाँ बंदों को रखती हैं, सॉरी वो उसके वेंडर्स होते हैं और कई लोगों से वो कई लोगों का काम आउटसोर्स कर रही होती हैं, तो वो उसकी ऑडिटिंग करवाती हैं। अपने auditors, independent third party auditors भेजते हैं, वो देखते हैं IT audit के लिए भेजते हैं, इन्वायरमेंट ऑडिट के लिए भेजते हैं। तो आज की डेट में ये बहुत इंपॉर्टेंट होता जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है। IT audit और एनवायरनमेंट ऑडिट इंक्रीज होता जा रहा है और कल की डेट में इंक्रीज होता चला जाएगा। और ऑटोमेशन बढ़ रहा है इस वजह से। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ जैसे जैसे हम बढ़ेंगे ये ब्रांचेज और स्पेशलाइज्ड होती जाएंगी, और फिर एक जब हम ये ब्रांचेज जब मर्ज होने लग जाएं तो आपको ये रियलाइज़ कर लेना कि हम अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के काफ़ी पास हैं। और ये स्टैंडर्ड्स भी चेंज होते जाएंगे धीरे धीरे, गाइडेंस नोट चेंज होते जाएंगे, पहले वो कुछ और कह रहे होंगे, बाद में कुछ और कहेंगे। ये एक इवोल्यूशन है जिसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं। तो आज की डेट में अगर आप IS audit के बारे में जानते हो तो आप ये आइडियल कंडीशन देख लो और प्रैक्टिकल कंडीशन देख लो। आइडियल कंडीशन में IS audit क्या है, कंट्रोल्स की चेकिंग प्योरली, क्योंकि सिस्टम में कंट्रोल्स अगर मजबूत हैं बात खत्म हो गई, सब चीज़ सिस्टम अपने आप टेक केयर करेगा। सिस्टम है ही इसलिए क्योंकि ऑटोमेशन है, ऑटोमेशन है ही इसलिए कि अपने आप काम करेगा। ह्यूमन बीइंग को हटाए इसलिए क्योंकि वो अनरिलायबल है, वो बीमार होता है, वो छुट्टी लेता है, वो ज़्यादा पैसे मांगता है, वो कंपनी चेंज करता है, वो झूठ बोल सकता है, वो अचानक फ्रॉड कर सकता है, उसके अंदर मूड स्विंग आते हैं। कंपनी कंप्यूटर के साथ ऐसा नहीं है। कंप्यूटर के साथ अगर सारी चीज़ें सही चल रही हैं तो वो सही तरीके से काम करेगा, दिन प्रतिदिन सही तरीके से काम करेगा।